दोस्तों ऑर्डर प्रोसेसिंग करने की टाइम Amazon आपको वेट एंड डायमेंशन रिकमेंड कर रहा है, जो कि इनकरेक्ट है। जब आपने लिस्टिंग को क्रिएट किया था तो उस टाइम आपने प्रोडक्ट की वेट, पैकेज का डायमेंशन, पैकेज का वेट, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लिखने के बाद ही लिस्टिंग को लाइव किया था। बट Amazon क्या करे, अगर आपका प्रोडक्ट है 400 ग्राम का, अगर आपका प्रोडक्ट है 500 ग्राम का, अगर आपका प्रोडक्ट है 1 केजी का, तो उससे कहीं गुना ज़्यादा वो Amazon वेट दिखा रहा है, 1 केजी, 2 केजी, 3 केजी, ऐसे बहुत ज़्यादा, जो आपका प्रोडक्ट एक्चुअल में है ही नहीं। तो इसकी वजह से क्या होगा, आपका जो शिपिंग कॉस्ट है वो ज़्यादा लग जाएगा। बट वहाँ पे आप मैनुअली एडिट कर सकते हो। जैसे आपको Amazon दिखा रहा है कि आपका प्रोडक्ट का वेट है यहाँ पे 1 केजी, लेकिन अगर आपका प्रोडक्ट है 200 ग्राम तो आप वहाँ पे एडिट करके 200 ग्राम लिख सकते हो, उसके बाद आप उसको प्रोसेस कर सकते हो। आप खुद सोचिए, अगर आपको एक एक करके ऐसे मैनुअली लिस्टिंग ऑर्डर प्रोसेस करने के टाइम वेट एंड डायमेंशन देना पड़े तो आप पहले क्या करोगे, वो प्रोडक्ट को वेट को चेक करोगे, फिर डायमेंशन मेजर करोगे, then लिखोगे, फिर ऑर्डर प्रोसेस करोगे। तो ये बहुत लेंथी प्रोसेस हो जाता है, एक बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है। एंड Amazon वहाँ पे एक नोटिफिकेशन भी दे रहा है कि जून 1 तारीख के बाद से अगर आप Amazon वेट एंड डायमेंशन के साथ चेंजेस करेंगे कुछ और Amazon को लगता है कि ये इनकरेक्ट है, तो आपकी अकाउंट भी सस्पेंड हो जाएगा, आपके ऊपर पेनल्टी भी चार्ज हो जाएगा। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, कैसे आप इसको फिक्स करेंगे ताकि आपको बार-बार ऐसे चेंजेस ना करना पड़े। इसके लिए आपको पूरा वीडियो को देखना पड़ेगा, मैं आपको पूरा क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा। सो वीडियो को पूरा देखते रहिए और अगर आप नए हो इस चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। So let's begin.
Order processing करने की टाइम ऐसा नोटिफिकेशन आ रहा है और यहाँ पे जो वेट रहता है वो इनकरेक्ट, नहीं तो जो डायमेंशन है वो इनकरेक्ट। और यहाँ पे लिखा क्या है Amazon ने, to improve your pickup experience we have recommended weight and dimension for your package below. If you feel recommended values are incorrect, you may update the same and also provide valid image proof. तो यहाँ पे जो हर लिखा है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है तो एक लिंक ओपन हो जाएगा। इसके बाद क्या लिखा है, in support of values entered by you once verify within 15 days, open हो जाएगा। और यहाँ पे एक एक्सेल शीट है, उसको भी आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्लिक here करेंगे, ये वाला शीट डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप चाहो तो एक साथ बहुत सारे आइटम की आप कर सकते हो, अगर आप चाहो तो एक एक ए साइन का भी आप कर सकते हो। एक एक करेंगे तो वही सही रहेगा, because यहाँ पे देखो जो इमेजेस आप दोगे ना उसमें तो आपको फिर प्रोडक्ट का आठ आठ इमेज आपको चाहिए एक एक ए साइन के लिए।
गाइस, आपको 8 इमेजेस चाहिए एक एक ए साइन के लिए। ये प्रोडक्ट वॉलेट है और ये आपका पैकेजिंग बैग, then आपको चाहिए एक मेजरमेंट टेप और जो वेट स्केल है वो। तो इसमें क्या करना है आपको, देखो ये आपको मेजर करना है लेंथ, ब्रेथ और जो हाइट है, ये 3 डायमेंशन आपने ऐसे ऐसे करके रखना है टेबल के ऊपर। आपको इमेजेस क्लिक करना है तो 3 हो गया। फिर इस प्रोडक्ट को आपको वेट स्केल के ऊपर रखना है, वो एक इमेजेस हो गया, 4 इमेजेस। फिर इस प्रोडक्ट को आपको जिस भी, अगर आपके पास बॉक्स है या कोरियर बैग में आप पैकिंग करेंगे तो इसके अंदर ऐसे आपको रखना है ठीक है, ऐसे रखने के बाद सेम इसका भी लेंथ का एक इमेजेस लेंगे ऐसे, फिर ये ब्रेथ का लेंगे और हाइट का इमेज लेंगे। और then आपको इसको भी वेट स्केल के ऊपर रखना है और वेट स्केल के ऊपर वेट कितना आ रहा है उसका एक इमेजेस लेना है। तो इन सारे इमेजेस को लेके आपको एक जिप फाइल बनाना है।
के लिए जैसे मैंने आपको क्लिक करके दिखाया। सो, उसको कंप्रेस करना पड़ेगा सबसे पहले। तो कंप्रेस करने के लिए इस वेबसाइट पर आप चले जाओ compress J P G dot com. तो अपलोड फाइल में क्लिक करेंगे, आठ इमेज एक साथ सिलेक्ट कर लेंगे और डाउनलोड ऑल करेंगे तो जिप फाइल डाउनलोड हो जाएगा। ऑल राइट, सो ये जिप फाइल आपका डाउनलोड हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको मर्चेंट टोकन आईडी देना है सेटिंग पे जाके आपकी सेलर सेंटर पे, वहाँ पे आपको मर्चेंट टोकन आईडी मिल जाएगा, वो लिखना है। आपकी ईमेल आईडी जो Amazon पे दिया हुआ है उसको डालना है। इस एक्सेल शीट में आपको आपका मर्चेंट टोकन आईडी, SIN, फिर किस डेट से आपको मिल रहा है इनकरेक्ट डायमेंशन, ये सब वहाँ पे लिखना है आपको। पैकेज लेंथ, विथ, हाइट, ये सब आपको देना है। Package weight in gram, so final package weight मतलब आ, जो प्रोडक्ट है उसको जब हम कोरियर पैकेज में डाल रहा है उसके बाद उसका एक्चुअल डायमेंशन और वेट क्या आ रहा है वो आपको लिखना पड़ेगा, सेव करना पड़ेगा। देन फाइल को आप अपलोड कर देंगे ब्राउज करके। इसके नीचे आपको इमेजेस का जो जिप फाइल है उसको आप अपलोड करके सबमिट कर देंगे और 15 डेज़ के अंदर आपको रिप्लाई आ जाएगा। अगर रिप्लाई नहीं आता या कुछ इशू होता है तो आप Amazon seller सपोर्ट में कांटेक्ट कर सकते हो और ये आप करके रखिए, because Amazon बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा शिपिंग कॉस्ट आपको चार्ज कर लेगा और उसके बाद आपको पता ही है Amazon जो सेलर सपोर्ट है ये लोग बोलेगा कि सर आपने कांटेक्ट क्यों नहीं किया, आपको तो एक सर्वे फॉर्म दिया गया था, आपने कुछ पहले किया नहीं था। तो बहुत सारे नखरेबाजी चलते रहते हैं यहाँ पे, इसीलिए आप पहले से अगर एक्शन करके रखेंगे तो बाद में आप प्रूफ के हिसाब से उनको दिखा सकते हो। सो that.
सो गाइज आज का वीडियो इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिए, कुछ आपका डाउट है तो आप मुझे कमेंट भी करिए। And finally guys, thank you for watching.